रिजॉल्विंग टेक में आपका स्वागत है क्या आप भी उन में से हैं जो कि एक ही डिवाइस में दो वाट्साप चलाने की एक्षा रखते हैं इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने एक ही डिवाइस में दो दो वाट्साप चला सकते हैं यह टेकनिक काफी एजी है और आपको कुछी स्टेप फॉलो करने होते हैं मैं यहां आपको स्टेप बाइस स्टेप गाइडिन्स प्रवाइड करूंगी आप बिनाल किसी प्रॉब्लम के अपने डिवाइस में दो वाट्साप चला सकेंगे तो अब आप अपने स्पार्टफोन को पकड़ें और मेरे साथ दो वाट्साप अकाउंट एक ही डिवाइस में कैसे चलाया जाता है इस प्रॉसेस को सीखें वीडियो देखने के लिए तैयार हो जाएए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी करें तो फ्रेंट्स एक ही मोबाइल पे दो वाट्साप अकाउंट यूज करने के लिए हमें कुछ भी डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है हमें सीधे चलना होगा अपने फोन के सेटिंग पे तो मैंने यहां से अपने फोन की सेटिंग उपन कर ली है दोस्तों जब आप अपने पर्मिशन वाले सेक्शन में यहां से मैंने एप एंड पर्मिशन वाला सेक्शन उपन कर लिया है अब आप क्लियरली देख सकते हैं कि थार्ड नंबर पर यहां पर एक एप क्लोन करके ऑप्शन दिया हुआ है हम यहां से इसको टैप करते हैं यहां पर आप देख सकते हैं क की WhatsApp, Facebook और Instagram तीनों की cloning पॉस्टिबल है इसका मतलब यह कि आप एक ही phone में इन सारे social media account के apps का clone रख सकते हैं यहां से मैंने WhatsApp को on कर दिया है और हमारा duplicate WhatsApp इस phone पे download हो चुका है हम वापस चलते हैं अपने home screen पे तो friends देखिए यह रहा हमारा WhatsApp clone अब हम इसको यहां से open करते हैं open करने के बाद आप देख सकते हैं कि यह आपकी preferred language पूछ रहा है मैंने यहां से English select कर ली है next करने पे आपको इनकी term and conditions agree करनी होंगी और continue करना होगा then यह आप से आपका second वाला mobile number पूछ रहे हैं तो friends यहां आप अपना दूसरे sim का number add करके अपना WhatsApp account start कर सकते हैं तो यह थी मेरी आज की वीडियो अगर आपको वीडियो पसंद आई हैं तो please do subscribe to my channel and also like my videos thank you so much